क्या आपने इन वस्तुओं को देखा है? क्या आप इनके नाम बता सकते हैं? हाँ, ये वस्तुएँ किताब, एक टिफ़िन बॉक्स और एक सैंडविच। यदि हम इन वस्तुओं को टेबल पर रखें और उन्हें ऊपर से देखें तो हम उनके आकार पहचान सकते हैं। क्या आप इन आकारों के नाम बता सकते हैं? हाँ, ये आयत, वर्ग और त्रिकोण है। ये आकृतियाँ बंद आकृतियाँ हैं। सभी बंद आकृतियों की परिमिति होती है। किसी भी आकृति की सभी भुजाओं की लंबाई के योगफल को परिमिति कहते हैं। परिमिति एक बंद आकृति के क्षेत्रफल की गणना के लिए उपयुक्त है। आइए अब निम्नलिखित आकृतियों की परिमिति ज्ञात करें। एक आयत की परिमिति। एक आयत की अभिमुख भुजा, अर्थात एक दूसरे के सामने जो भुजाएँ होती हैं, उनकी समान लंबाई होती है। ए बी बराबर चार सेंटीमीटर है। इसकी अभिमुख भुजा डी सी है। यह नहीं दिया गया है। नियम याद है ना? अभिमुख भुजा समान लंबाई की होती है, अतः भुजा डीसी भी चार सेंटीमीटर होगी। अभी भुजा बीसी की लंबाई दी गई है, यह पाँच सेंटीमीटर है, अतः भुजा एडी की लंबाई क्या होगी? हाँ, यह भी पाँच सेंटीमीटर होगी। आइए इस आयत की सभी लंबाइयों को जोड़ें। परिमिति अर्थात किसी आकृति की सभी भुजाओं की लंबाई का योग। परिमिति बराबर चार अधिक पाँच अधिक पाँच अधिक चार। परिमिति बराबर 18 सेंटीमीटर। अतः आयत ABCD की परिमिति 18 सेंटीमीटर है। आयत की लंबी भुजा को चौड़ाई भी कहते हैं, इसलिए सूत्र इस प्रकार है। आयत की परिमिति बराबर दो गुणा लंबाई अधिक दो गुणा चौड़ाई। आइए गणना करें। आयत की परिमिति यानी कुल मिलाकर दो गुणा पाँच अधिक दो गुणा चार। आयत की परिमिति यानी कुल मिलाकर 10 सेंटीमीटर अधिक 8 सेंटीमीटर। आयत की परिमिति हुई 18 सेंटीमीटर। अब आप अपने टेलीविज़न सेट की लंबाई नापने का प्रयास करें। एक ही सूत्र का प्रयोग करें। आपके पास ऐसी कौन-कौन सी वस्तुएँ हैं जो आकार में आयत है? यह टॉफी बॉक्स, एक लैपटॉप, एक किताब और न जाने कितनी सारी। अब आप इसकी एक सूची बनाइए और उनकी परिमिति ज्ञात करने का प्रयास कीजिए। एक वर्ग की परिमिति।
ये एक चतुष्कोण है। इसकी सभी भुजाएँ समान लंबाई की होती हैं। यह भुजा PQ 5 centimetre दी गई है तो QR, RS और SD इन सभी भुजाओं की लंबाई क्या होगी? आइए इस आयत की सभी लंबाइयों को जोड़ें। परिमिति यानी किसी भी आकृति की सभी भुजाओं की लंबाई का योग। परिमिति बराबर पाँच अधिक पाँच अधिक पाँच अधिक पाँच, यानी परिमिति 20 सेंटीमीटर। अतः वर्ग PQRS की परिमिति 20 सेंटीमीटर होगी। इसे आसान बनाने के लिए आइए यह सूत्र देखें। एक वर्ग की परिमिति बराबर चार गुणा किसी एक भुजा की लंबाई। वर्ग की परिमिति चार गुणा पाँच, वर्ग की परिमिति 20 सेंटीमीटर। आपके आसपास कौन सी और चीजें हैं जो चौकोर हैं? कोई मिठाई का बक्सा, रुमाल, ट्रे और बहुत कुछ। इनकी एक सूची बनाइए और उनकी परिमिति ज्ञात करने का प्रयास कीजिए। त्रिकोण की परिमिति। ये एक त्रिकोण है। भुजा AB की लंबाई 4 सेंटीमीटर दी गई है, भुजा BC की लंबाई दी गई है 8 सेंटीमीटर और भुजा CA की लंबाई 6 सेंटीमीटर दी गई है। त्रिकोण की परिमिति का पता लगाएँ। त्रिकोण की परिमिति बराबर आकृति के सभी भुजाओं की लंबाई का जोड़। सभी भुजाओं की लंबाई को एक साथ जोड़ना होगा। अतः चार अधिक आठ अधिक छह बराबर अठारह। एक त्रिकोण ABC की परिमिति है 18 सेंटीमीटर। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि हमारे दैनिक जीवन में परिमिति की आवश्यकता क्यों होती है? सोचिए। चलिए कुछ उदाहरण देखते हैं। हमें यह जानना है कि एक आयत या वर्ग आकार के भूखंड के चारों ओर तार का बाड़ा लगाने के लिए कितनी तार की लंबाई होनी चाहिए। उसी प्रकार यदि हमें यह जानना हो कि किसी आयत या वर्ग भूभाग के चक्कर काटते हुए हमने कितनी दूरी तय की है। याद रखिए कि परिमिति केवल एक बंद आकृति की रूपरेखा का नाप होता है। आप भी ऐसे अन्य कई कारणों की सूची बना। हमने क्या सीखा? आकृतियों की लंबाई होती है, सभी बंद आकृतियों की परिमिति होती है। परिमिति बंद आकृति के क्षेत्रफल की गणना के लिए उपयोगी होती है। आयत की परिमिति बराबर दो गुणा लंबाई बराबर दो गुणा चौड़ाई। वर्ग की परिमिति बराबर चार गुणा एक भुज लंबाई। त्रिभुज की परिमिति त्रिकोण की परिमिति बराबर किसी आकृति की सभी भुजाओं की लंबाई का योग। हमारे जीवन में कई चीजों के लिए परिमिति की आवश्यकता होती है। स्वाध्याय। सूत्र पढ़ें और रिक्त स्थानों की पूर्ति करें।
टिंब टिंब की परिमिति बराबर दो गुणा लंबाई बराबर दो गुणा चौड़ाई। टिंब टिंब की परिमिति बराबर चार गुणा एक भुजा की लंबाई। टिंब टिंब की परिमिति बराबर एक आकृति के सभी भुजाओं की लंबाई का योग।